जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का आज के इस बेहतरीन से सेशन में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आप सभी को। मेरा नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and very good morning to all. सभी को गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल? चलिए तो जल्दी से जुड़ जाइए आज के इस सेशन में, आज की इस क्लास में। और सीरीज हम लोग पढ़ रहे थे, आज सीरीज का पार्ट थर्ड जो है वो हम लोग देखेंगे, डिस्कस करेंगे, है ना। सीरीज का आज जो है वो पार्ट थर्ड है। और इन द लास्ट क्लासेस अगर आप बात करें, दो पिछली जो क्लास हुई है तो उसमें आपने सीरीज के अंदर एक तो नंबर सीरीज को कवर कर लिया था, एक तो नंबर सीरीज को आपने कवर कर लिया था, ठीक है, एक नंबर सीरीज को आपने कवर कर लिया था। और कल मैंने आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स भी सिखाए थे। कल मैंने आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाए थे, किसके? बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ अल्फाबेट्स, है ना, अल्फाबेट सीरीज के। अल्फाबेट सीरीज के कुछ चीजें मैंने आपको सिखाई थी कि किस तरह से अल्फाबेट सीरीज जो है वो काम करती है, ठीक है। अब उसके बाद आज अगर हम बात करें तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो पूर्ण रूप से अल्फाबेट सीरीज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आज जो है वो पूर्ण रूप से अल्फाबेट सीरीज पढ़ने वाले हैं और अल्फाबेट सीरीज के बाद आज जो है वो हम पढ़ने वाले हैं alpha numeric series. Alphabet series के बाद आज जो है वो हम पढ़ने वाले हैं अल्फा न्यूमेरिक सीरीज। कौन सी? अल्फा न्यूमेरिक सीरीज, जिसमें नंबर्स और अल्फाबेट्स का खेल जब साथ में आने लगेगा तब क्या करना होता है, उसको कहते हैं हम अल्फा न्यूमेरिक सीरीज, ठीक है। सभी को बिल्कुल गुड मॉर्निंग, है ना, बहुत ही बढ़िया, सभी को एकदम good morning, good morning everyone, ठीक है, बहुत ही अच्छे। हाँ बिल्कुल, सभी के कमेंट्स विजिबल होते हैं, है ना, बस आप लोग कमेंट्स कम किया करो, फोकस किया करो जो चीज़ मैं पढ़ा रहा हूँ उस पर और नोट्स बनाने पर। ये बात यकीनन आप मान लेना, ऐसे ही नहीं कह रहा हूँ, सात साल के पूर्व अनुभव के आधार पर कह रहा हूँ कि जो व्यक्ति सबसे कम क्लास में डिस्टर्ब करता है, सबसे कम कमेंट्स करता है और उसका फोकस, उसका कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा होता है मेरी बातों पर, मेरे कंटेंट पर, नोट्स बनाने पर, वो व्यक्ति का नाम मैं शायद कमेंट में आज तक ना देखा हो, लेकिन जिस दिन लिस्ट आती है ना सिलेक्शन की, उसी व्यक्ति का मैसेज आता है कि सर मैंने आज तक आपकी क्लास में कभी कमेंट नहीं किया था, लेकिन मेरा सिलेक्शन हो गया है और ये मेरा जो है वो रिजल्ट का स्क्रीनशॉट है। तो आपको भी ऐसा ही बनना होगा। अगर आप चाहते हो कि सिलेक्शन लेना है तो लेस कमेंट, मतलब कंसंट्रेशन पावर आपकी हंड्रेड परसेंट होगी, फोकस आपका हंड्रेड परसेंट होगा, आप डिस्ट्रैक्ट जीरो परसेंट होगे, वो चीज आपको जो है वो सिलेक्शन की ओर आपको लेकर के जाती है, ठीक है। चलिए, बाकी मैंने आपको कहा था कि टेलीग्राम ग्रुप आप लोगों के लिए बहुत जो है वो हेल्पफुल होता है, है ना, तो इसको आप लोग सभी ज्वाइन करके रख लीजिएगा। Reasoning by Pulkit sir, QR code आपका ये है जो कि आपको टेलीग्राम पर जाकर के मिल जाएगा। नाउ कमिंग कि जो क्वेश्चन आपका मैंने कल होमवर्क में दिया था उस क्वेश्चन पर मैं सीधे वापस आता हूं।
ये था कल का क्वेश्चन और इस क्वेश्चन पर मैं सीधे वापस आता हूँ। मैंने कहा था इस क्वेश्चन का आंसर आपको होमवर्क में करके रखना है अपने पास और मैं आज डिस्कस करूँगा। चलिए तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बताइए क्या आपने इसका आंसर निकाला? यहाँ पर बोला गया बी वाई, यहाँ पर बोला गया डी डब्ल्यू, यहाँ पर बोला गया जी टी और यहाँ पर बोला गया के पी। एंड then आपसे पूछा क्या होगा। जल्दबाजी में आंसर बिल्कुल मत दीजिएगा, वैसे भी होमवर्क था तो आपने आराम से सॉल्व किया होगा। अब देखो, मुझे उम्मीद थी कि आप जल्दबाजी में आंसर दोगे। एस के सिंह, संजय, दिनेश, ठीक है, सृष्टि, और भी हैं, हाँ आशीष, बहुत बढ़िया। तो इन सबने आंसर बहुत गलत दिया है, जिनके भी नाम मैंने लिए। क्यों लिया? क्योंकि गलत दिया, क्योंकि they are thinking कि भाई ये तो अपोजिट लेटर है, तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन है, एल ओ अपोजिट होगा, बेटा ओ एल भी अपोजिट है, बट ना तो ओ एल आंसर है ना ही एल ओ आंसर है। क्योंकि मैंने आपसे कल कहा था कि जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है क्वेश्चंस में। सबसे पहले इसका प्लेस वैल्यू तो देख लो भाई, ये आपका दो पे है, ये आपका चार पे है, ये आपका सात पे है, ये आपका ग्यारह पर है। तो यहाँ पर आएगा क्या पहले वो तो देख लो। तो दो से चार गया मतलब प्लस टू हुआ, चार से सात गया मतलब प्लस थ्री हुआ, और सात से ग्यारह गया मतलब प्लस फोर हुआ। तो यहाँ पर आपका प्लस फाइव होगा, और जब प्लस फाइव होगा तो ग्यारह पांच सोलह होगा ना, और सोलह पर कौन आएगा, सोलह पर पी आएगा। अब आप कह सकते हो कि B Y D W G T K P opposite है, तो पी का अपोजिट होगा के। तब आप कह सकते हो कि आंसर क्या आएगा, option number D, that is none of these. ठीक है, तो यही वाली गलती एग्जाम में भी होती है, हम लोग बहुत जल्दबाजी कर देते हैं। क्वेश्चन बहुत इजी है, क्वेश्चन कोई टफ नहीं है। आज सारे क्वेश्चन इजी है क्योंकि आज का टॉपिक अल्फाबेट सीरीज दुनिया का सबसे इजी टॉपिक में से एक कहलाएगा, लेकिन गलतियां नहीं करनी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है। सारांश पटेल जी, अभी भी आप गलती कर रहे हैं, ठीक है, तो बहुत गलत आंसर दे रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बनाइए, करिए इसका आंसर। हिमाचल प्रदेश से कौन है यहाँ पर, ये मैटर नहीं करता, पढ़ लो ना लायक हो। देखो यहाँ पर ए सी ई जी है ना, अब देखो इसको करने के लिए प्लेस वैल्यू लिखना बहुत जरूरी है। अभी तो मैं आपको बेस पढ़ा ही रहा हूं तो मुझे लिख करके ही समझाना पड़ेगा, वरना मैं अगर यही प्रैक्टिस करा रहा हूँ, जब मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा तो मैं ऐसा कुछ लिख करके नहीं समझाऊंगा, तब मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताऊंगा। ठीक है, तो अब यहां देखो नेक्स्ट क्या आएगा, बताओ भाई। अब यहां देखो नेक्स्ट क्या आएगा। सो ए है कितने पर, वन पर, थ्री पर, फाइव पर, ये हो गया थ्री पर, फाइव पर, सेवन पर, ये हो गया फाइव पर, सेवन पर, नाइन पर, और ये हो गया seven eleven, oh sorry seven nine eleven. अगर आप यहाँ देखो तो पहला लेटर जो है वो आपका प्लस टू जा रहा है, पहला लेटर जो है वो आपका प्लस टू जा रहा है। तो अगर यहाँ पर प्लस टू आप कर दोगे तो कितना हो जाएगा? ग्यारह, और ग्यारह पर हो जाएगा के। फिर आप इंटरनली देख लो, प्लस टू प्लस टू हो रहा है, ऐसे भी कर सकते हो आप, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि यहाँ भी प्लस टू जा रहा है, यहाँ भी प्लस टू जा रहा है, चाहे तो आप ऐसे भी कर सकते हो, सही है। सो यहाँ तो आप ऐसे भी कर सकते हो, सॉरी है ना, चाहे तो आप ऐसे भी कर सकते हो, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह पर आपका क्या बना, के बना, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, यहाँ पर भी प्लस टू, यहाँ भी प्लस टू, यहाँ भी प्लस टू, यहाँ भी प्लस टू, ग्यारह और दो तेरह, तेरह पर आपका क्या बना, एम बना। सो that आपका आंसर क्या हो गया, आई के एम हो गया। आपका आंसर क्या हो गया, आई के एम हो गया। के एम ओ लालचंद जी बिल्कुल गलत आंसर है, के एम ओ नहीं होगा, इसका आंसर होगा I K M, that option number D, यानी कि नन ऑफ these. लेकिन जब आप एग्जाम में इस क्वेश्चन को कर रहे होगे, याद रखना भाई, और आपको प्लेस वैल्यू याद होंगी, अभी तो लिखनी पड़ रही है क्योंकि आपको याद नहीं है, तो आप इसको डायरेक्ट करोगे, ए से सी प्लस टू, सी से ई प्लस टू, ई से जी प्लस टू, जी से प्लस टू, आई, और आई किसी ऑप्शन में ही नहीं है तो आंसर ऑप्शन डी, ठीक है। तब आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट करेंगे। मैं आपको एग्जाम वाली अप्रोच भी बता रहा हूँ, बाकी जब मैं प्रैक्टिस कराता हूँ तो एग्जाम अप्रोच वहां पर सिखा दूंगा, ठीक है, बिल्कुल भी परेशान ना हो। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है। बाकी अभी भी अगर आप प्रैक्टिस के लिए क्लास लेना चाहते हो तो मेरी एक क्लास चलती है एसएससी वाला पर, ठीक है, एसएससी वाला पर मेरी एक क्लास चलती है, है ना, जो कि प्रैक्टिस क्लास होती है, आप लोग उस क्लास को ले सकते हो, ठीक है। प्रैक्टिस आपकी होने लगेगी, उससे ये है कि वो प्रैक्टिस क्लास होती है, प्रैक्टिस सेट में उसको कराता हूँ, शाम को पाँच बजे होता है डेली, वो, वो आपका डेली होता है शाम को पाँच बजे, ठीक है। तो आप चाहो तो उस क्लास को अटेंड कर सकते हो प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। पाँच बजे आप थिंक आप सबकी कोई क्लास नहीं होती है, अगर होती है तो बात अलग है, नहीं होती है तो आप प्रैक्टिस के लिए इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ पर क्वेश्चन में आपको बताना है क्या होगा, बताइए। यहाँ पर क्वेश्चन में आपको बताना है क्या होगा, बताइए जल्दी से। तो यहाँ देखिए ए से सी गया अगेन प्लस टू, और सी से ई गया तो अगेन प्लस टू, और ई से जी गया तो अगेन प्लस टू। अब जी में अगर मैं प्लस टू कर दूं तो कितना हो गया, आई हो गया। अब देखो आई जो है वो दो ऑप्शन में आ रहा है, तीन में आ रहा है, सो I answer नहीं होगा, ठीक है, आई ऐसे तो आंसर नहीं आएगा। फिर उसके बाद देखो कह रहा है बी से डी गया plus four, four sorry plus two, D से फिर प्लस टू, फिर प्लस टू, तो आई जे में एच में प्लस टू करोगे तो कितना हो गया, जे हो गया, आई जे। अब देखो आई जे केवल एक ही ऑप्शन में है तो यही आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन उससे पहले जो लास्ट वाली टर्म है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जो लास्ट वाली टर्म है उसमें क्या हो रहा है, सो उसमें हो रहा है प्लस फोर। लास्ट वाली टर्म में हो क्या रहा है, इसमें हो रहा है प्लस फोर, क्या हो रहा है प्लस फोर। सो ओ में प्लस फोर करोगे तो एस हो जाएगा, so that I J S आपका आंसर बनेगा, यानी कि ऑप्शन बी।
आई जे एस जो है वो आपका आंसर बनेगा, यानी कि ऑप्शन बी आपका आंसर बनेगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। तो कोई आप में से आएगा आज अगर इस क्लास में तो एक बार बता देना, मतलब वहाँ पर भी बता देना कि सर हम ऐप से आए हैं, आपने कहा था। ठीक है, तो ये शाम को पाँच बजे प्रैक्टिस कराता हूँ, आप लोगों के लिए भी फायदेमंद तो है, फायदेमंद तो खैर सभी के लिए होती है, जितना आप ज़्यादा पढ़ लो उतना आपका फायदा है। कम पढ़ने में नुकसान होता है, ज़्यादा पढ़ने में कोई नुकसान नहीं है। कोई बात नहीं, जिनकी क्लास रहती है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, जिनकी नहीं रहती है मैंने कहा उनसे। ठीक है, तो यहाँ पर देखो डी से एफ गया तो ये आपका क्या हो गया, प्लस का टू हो गया, और एफ से एच गया तो ये भी क्या हुआ बेटा, प्लस का टू हुआ, है ना। अब एच में प्लस टू कर दो। अब देखो ज्यादातर अगर आप बिना प्लेस वैल्यू के करोगे तो स्पीड अपने आप बढ़ जाएगी, और जब आप वहाँ पर प्लेस वैल्यू पर लिख करके करोगे तो स्पीड तो नहीं बढ़ पाएगी ना, है ना। तो स्पीड बढ़ाने पर भी आपको काम करना होगा। ऐसे ही सी से ई प्लस टू, ई से जी प्लस टू, तो जी से प्लस टू क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। अब जे आई केवल एक ही ऑप्शन में है यार, सो हमें नीड नहीं होगी पूरा सॉल्व करने की। ऑल्दो पूरा भी सॉल्व करोगे सो ये आपका minus two minus two minus two करोगे तो आर नीचे वाले में माइनस टू हो रहा है, और फिर इसमें भी आपका minus two minus two minus two करेगा तो क्यू, तो बाद वाले में माइनस टू हो गया, पहले दोनों वाले में प्लस टू हो गया, आंसर जिस ऑप्शन बी हो गया। ठीक है, चलो एक क्वेश्चन है ये मैं आपको दे रहा हूं, मतलब आपके लिए रहेगा होमवर्क के टाइप पर, इसमें आप अपने आप कर लेना, कोई समस्या नहीं है, सेम पैटर्न है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अल्फाबेट सीरीज की एक सबसे बड़ी मतलब जो गलत आदत है वो क्या है कि अल्फाबेट सीरीज जब आप लोग पढ़ते हो तो उसमें दिक्कत क्या है कि जब तक बात अल्फाबेट्स पर आती है, जब तक बात अल्फाबेट से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं आप इजीली समझ पाते हो, लेकिन अल्फाबेट में डायरेक्ट क्वेश्चन आए ये बहुत रेयर होता है आज के टाइम में, है ना। अभी रिसेंट में अगर मैं रेलवे की बात करूँ तो सबसे लास्ट एग्जाम हुआ आपका ग्रुप डी, है ना। यूपी की बात करूँ सबसे लास्ट एग्जाम हुआ वीडियो, बिहार की बात करूँ सबसे लास्ट एग्जाम हुआ आपका, अ, बिहार दरोगा या बिहार कांस्टेबल कह सकते हैं। इन सब में अल्फाबेट के डायरेक्ट क्वेश्चन दिखे ही नहीं, इन सब में अल्फाबेट के डायरेक्ट क्वेश्चन दिखे ही नहीं, बहुत रेयर आए, है ना। इससे जो क्वेश्चन आए वो आए मिसलेनियस, अब मिसलेनियस क्वेश्चन में टाइप कौन कौन से होते हैं या उनकी पहचान क्या होती है उस पर मैं बात करूँ तो टाइप कौन कौन से होते हैं या उनकी जो पहचान है वो क्या होती है उस पर अगर मैं बात करूँ तो समझना, जो मिसलेनियस क्वेश्चन में आपके टाइप होते हैं या पहचान होते हैं तो कौन कौन सी होती है। सबसे पहले आप देखना कि लास्ट लेटर से, लास्ट लेटर से न्यू वर्ड आपको बनता हुआ मिलेगा, नया शब्द। लास्ट लेटर से आपको नया शब्द जो है वो बनता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। बेटा देखो, मैंने उस दिन भी बताया था इंट्रोडक्शन क्लास में, मैं आपको ऐसे पढ़ा रहा हूं कि आप बिल्कुल जीरो ग्रुप डी का एग्जाम भी दे सकते हो, आप हीरो भी एग्जाम दे सकते हो। इस क्लास को पढ़ने के बाद दोबारा से आपको जिंदगी में कभी रीजनिंग पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप मुझसे ये मत पूछा करो क्या इस ये क्लास इस एग्जाम के लिए भी जरूर सही है। सभी एग्जाम्स की तैयारी आपकी एक बार में हो जाएगी, बस आप पढ़ो, ठीक है। फिर उसके बाद लास्ट लेटर से नया शब्द आपको दिखाई देगा, नया वर्ड दिखेगा, या फिर आपके नंबर ऑफ लेटर से क्वेश्चन बनता हुआ दिखता है। किससे? नंबर ऑफ लेटर, अक्षरों की संख्या। नंबर ऑफ लेटर का मतलब क्या हो गया? अक्षरों की संख्या। सो अक्षरों की संख्या से क्वेश्चन आपको दिखेगा, या फिर आपको एक क्वेश्चन दिखेगा, आ, मतलब क्या कहते हैं, शिफ्टिंग ऑफ लेटर। किससे दिखेगा? Shifting of letter. Shifting of letter का मतलब होगा अक्षरों का स्थानांतरण। किसका मतलब होगा? अक्षर का, अक्षर का स्थानांतरण। कैसे आते हैं क्वेश्चन? जैसे ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इसको समझो ये क्या कह रहा है, इसको समझो ये क्या कह रहा है। जैसे यहां पर बोलता है कि एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक शब्द गायब है, दिए गए विकल्पों में से सही शब्द को चुने जो श्रृंखला को पूरा करेगा। अगर आप इस क्वेश्चन को पकड़ोगे तो इसमें पैटर्न आपको क्या मिल रहा है कि यहां पर तीन लेटर है, यहां पर चार लेटर है, यहां पर पांच लेटर है और यहां पर छह लेटर है। तो यहां पर जो शब्द आएगा उसमें सात लेटर होंगे। यहां पर जो शब्द आएगा उसमें क्या हो जाएंगे? उसमें सात लेटर आ जाएंगे, ठीक है। उसमें क्या हो जाएंगे? इसमें सात लेटर आ जाएंगे। जैसे देखो रिफंड में कितने हैं? एक दो तीन चार पांच छह लेटर हैं, तो ये नहीं होगा।
पोनी में कितने हैं? चार लेटर हैं तो ये भी नहीं होगा। बैंकिंग में कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात लेटर है। कितने हैं? सात लेटर हैं। तो बैंकिंग क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। बैंकिंग क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। इसमें कौन सा वाला टाइप हमारा फॉलो हुआ? तो इसमें फॉलो हुआ कौन सा वाला टाइप? नंबर ऑफ़ लेटर्स वाला टाइप, अक्षरों की संख्या वाला। ठीक है, क्या हुआ? अक्षरों की संख्या वाला टाइप जो इसमें हमारा फॉलो किया। अगला देखो, नेक्स्ट बनाओ। ये जब तक आपको लग रहा है कि थोड़ा यूनिक है, जब तक आपने पहली बार नहीं पढ़ा। जब आपने एक बार भी पढ़ लिया इसको, तो आप, आप अगली बार जब एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन देखोगे ना, आपको ये लगेगा अरे यार क्या बच्चों वाले क्वेश्चन आ रहे हैं तो। ठीक है, तो यही होता है, जब तक हम किसी चीज को पहली बार नहीं पढ़ते हैं तब तक दिक्कत होती है। ऐसा मैंने कल आपको एग्जाम्पल दिया था कि मुझे भाई लंदन जाना है तो मुझे बहुत दिक्कत होगी, मुझे बहुत डर लगेगा कि यार लंदन जाऊँ कैसे, क्योंकि मैं कभी गया नहीं हूँ, है ना, मैं कभी एयरपोर्ट पे नहीं गया, एयरपोर्ट छोड़ो मैं कभी देश से बाहर तो गया ही नहीं हूँ, तो मुझे बहुत दिक्कत होगी, मुझे बहुत डर लगेगा। लेकिन कोई मुझसे बोले कि भाई तुम्हें अपने शहर जाना है, मान लो फिर तुम्हें मुरादाबाद जाना है, अब कोई दिक्कत नहीं है, है ना, बस है, ट्रेन है, स्कूटी है, बाइक है, कुछ भी हो पहुँच जाऊँगा। तो जिस रास्ते को हमें पता होता है वो रास्ता हमारे लिए बहुत आसान होता है, और जो रास्ता हमें नहीं पता होता वो रास्ता हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट होता है। पिछला क्वेश्चन आप में से काफी स्टूडेंट को बिल्कुल ऐसा लगा होगा कि नया है, लेकिन ये क्वेश्चन ठीक है सर, आपने कराया वैसा ही है, बात खत्म हो गई, ठीक है, सही है। अब देखो यहाँ पर कितने लेटर हैं, तीन लेटर है, कितने लेटर है, चार लेटर है, कितने लेटर है, पाँच लेटर है, कितने लेटर है, छह लेटर है। अब अगला चाहिए मुझे सात लेटर का, जो कि आ रहा है किस पे, डिस्प्ले में, तो आंसर क्या टिक कर देंगे, बी ऑप्शन कर देंगे, ठीक है। अगला देखो, इसमें देखना इसमें क्या हो रहा है, अपने आप समझना अब, ठीक है। एक शब्द गायब है मतलब ये क्वेश्चन मार्क है भाई, एक शब्द गायब है मतलब ये एक शब्द गायब है ना, वो शब्द बताना है कौन सा होगा। इस क्वेश्चन को आप सब अपने आप ही बताओ क्या होना चाहिए, सब, वो भी एक या दो नहीं, हर किसी का आंसर आना चाहिए, सब बताओ इसमें क्या होगा। हर एक स्टूडेंट इसमें बताएगा कि इसमें क्या बनेगा। देखिए सर, यहाँ पर हो क्या रहा है, नंबर ऑफ लेटर का सो नहीं बन रहा, क्योंकि नंबर ऑफ लेटर तो यहाँ पर नहीं जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि लास्ट के दो लेटर अगर आप देखोगे तो इनसे एक नया शब्द बन गया आर्टिस्ट।
ने यहाँ पर लिखा भी था कि लास्ट लेटर से नया शब्द बनता है। अब लास्ट लेटर का मतलब ये नहीं है एग्जैक्टली टी, लास्ट के दो भी हो सकते हैं, लास्ट के तीन भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर लास्ट के दो लेटर से एक नया शब्द बन रहा है, आइसोबार से ए आर लिया और इसने आर्टिस्ट बना दिया। लास्ट के दो लेटर से इसने ए आर लिया और एक आर्टिस्ट एक शब्द बना दिया। फिर यहाँ से एस टी लिया और स्टैचू एक शब्द बना दिया। फिर यहाँ से टी ई लिया और टी पॉट एक शब्द बना दिया। यहाँ से ओ टी लिया, ओ टी से एक शब्द बना दिया ऑटर। तो यहाँ पर क्या लेगा, लास्ट के दो लेटर कौन है, ई आर है। यहाँ पर लास्ट के दो लेटर कौन है, ई आर है। तो ई आर से नया शब्द कौन सा बनेगा, इरेक्ट बनेगा। बेटा पी ई कैसे बन जाएगा लास्ट के दो लेटर से, है भैया, लास्ट के दो लेटर से नया शब्द आपका बन रहा है। अगला देखो, नेक्स्ट बनाओ। ये सब जब मैं आप प्रैक्टिस करोगे ना अपने आप से, तो आपको अपने आप समझ में आने लगेगा कि अच्छा इस क्वेश्चन में ये लॉजिक लग रहा है, ठीक है, अपने आप समझ में आने लगेगा। जैसे यहाँ पर कह रहा है hello, lower, error, originate, tense. अब आप हेलो में बात की गई एल ओ, हेलो में बात की गई किसकी, एल ओ की। आप देखो एल ओ से एक नया शब्द बना लोअर। फिर यहाँ पर बात की गई ई आर की, ई आर से एक नया शब्द बना एरर, ठीक है। फिर यहाँ पर बात की गई ओ आर की, ओ आर से एक नया शब्द बना ओरिजिनेट। फिर यहाँ पर बात की गई टी ई की, टी ई से एक नया शब्द बना टेंस। अब यहाँ पर है एस ई, एस ई से यहाँ पर देखो एक नया शब्द बन रहा है, है ना, senile, S E N I L E, senile. तो आपका आंसर क्या हो गया, स्नाइल हो गया, अर्थात ऑप्शन सी हो गया, अर्थात ऑप्शन सी हो गया। अब इस क्वेश्चन में देखो तीसरा वाला टाइप जो मैंने लिखवाया था, शिफ्टिंग ऑफ लेटर, यानी कि अक्षर का स्थानांतरण। बस आपको ये देखना है कि अक्षर का जो स्थानांतरण है वो हो किस तरीके से रहा है। देखो यहाँ पर मैंने कहा स्थानांतरण हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्योंकि नंबर ऑफ लेटर से भी नहीं हो रहा, एक दो तीन चार पाँच छह, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, है ना, एक दो तीन चार पाँच छह सात, तो नंबर ऑफ लेटर से तो नहीं हो रहा।
लास्ट के दो अक्षरों से भी नहीं हो रहा, तो क्या लॉजिक लग रहा है? स्थानांतरण। यहाँ पी देखो पहले स्थान पर है, यहाँ पी देखो दूसरे स्थान पर है, यहाँ पी देखो तीसरे स्थान पर है, यहाँ पी देखो चौथे स्थान पर है, और यहाँ पी देखो पाँचवें स्थान पर है। तो जो नया नया लेटर आएगा उसमें पी जो है वो क्या होगा? छठे स्थान पर होगा। जो एक नया लेटर आएगा उसमें पी जो है वो कितने स्थान पर होगा? तो वो आपका सिक्स्थ पोजीशन पर होगा, यानी कि छठे स्थान पर होगा। काजल, छठे स्थान पर अप्लाई में कैसे हो रहा है पी? छठे स्थान पर पी किसमें हो रहा है? टेरापॉड में हो रहा है। छठे स्थान पर जो पी है वो किसमें हो रहा है? टेरापॉड में हो रहा है। तो आपका आंसर टेरापॉड होगा, सोचना ही क्यों है, क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, टेरापॉड। चलो पहले एक मिनट रुको, इसमें कई क्वेश्चन करो एक पहले, फिर इस वाले को करना, क्योंकि नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। ये वाला क्वेश्चन देखो, मनी। मेहताब आलम देखो ठीक है, सात आठ सात आठ से आप कह रहे हो कि सर हो सकता है, लेकिन बात क्या है कि जो एक्चुअल लॉजिक है मैं उस पर बात कर रहा हूँ। ऑल्दो एक्चुअल लॉजिक जो बन रहा है वो आप एक लेटर देखो, एक अक्षर देखो, वो अक्षर आपके क्वेश्चन के हर एक शब्द में आ रहा है, है ना। जैसे यहाँ पर भी है, एक ऐसा अक्षर है जो हर एक शब्द में आ रहा है। अब देखोगे एम जो है यहाँ पर पहले स्थान पर आ रहा है, यहाँ पर आप एम देखोगे आपके दूसरे स्थान पर आ रहा है, यहाँ पर आप एम देखोगे तीसरे स्थान पर आ रहा है, यहाँ पर आप एम देखोगे चौथे स्थान पर आ रहा है, और यहाँ पर आप एम देखोगे तो पाँचवें स्थान पर आ रहा है। तो एम अब कौन से स्थान पर आ जाएगा? तो एम जो है वो अब छठे स्थान पर आ जाएगा। दैट इज ऑप्शन ए जो है इसका आंसर बनेगा। ठीक है, ऑप्शन ए जो है वो इसका आंसर बनेगा। चलिए एक और वापस से, अब इस तरीके का क्वेश्चन, ये यूनिक वे है, इसमें कोई लॉजिक नहीं है। ठीक है, इन सीरीज को क्या कहते हैं सर? आती तो ये अल्फाबेट सीरीज के अंदर ही है, लेकिन मिसलेनियस सीरीज कहलाती है। आती तो ये अल्फाबेट सीरीज के अंदर ही है, लेकिन ये मिसलेनियस सीरीज कहलाती है। नहीं नहीं नहीं, इसमें प्रायोरिटी का कोई रोल नहीं लगेगा।
अब जैसे ये है, ये बिल्कुल मिसलेनियस है, इसमें क्या करना है आप जब अपने स्क्रीन पर इसे पहली बार देखोगे तो आपको भी नहीं पता होगा। हो सकता है यहाँ एक्स की जगह वहाँ पर ए आ जाए, जेड आ जाए, वाई आ जाए, कुछ भी आ जाए, लेकिन इसमें का एक क्वेश्चन अगर आपने कर लिया तो अब आप कर पाओगे कि क्या, अगर आप देखो कि ये जो ओ है उसके तीन इधर एक्स हैं और तीन इधर एक्स हैं, यहाँ पर क्या हो गया, इस ओ के दो इधर हो गए, चार इधर हो गए, है ना, चार इधर हो गए, दो इधर हो गए। यहाँ पर क्या हो गया, दो इधर हो गए, चार इधर हो गए। यहाँ पर क्या हो गया, एक इधर हो गया, पाँच इधर हो गए। और इस वाले में क्या हो गया, इस वाले में एक इधर हो गया, पाँच इधर हो गए। तो अब अगली बार क्या होगा, इधर तो कोई भी एक जीरो नहीं बचेगा, मतलब एक्स बचेगा इधर, सारे के सारे एक्स किधर आ जाएँगे, छह के छह एक्स इधर आ जाएँगे और ओ इधर आ जाएगा। इसमें दो ओ आ रहे नहीं होगा, इसमें ओ आ ही नहीं रहा है नहीं होगा, इसमें ओ बीच में आ रहा है वैसे भी नहीं होगा। आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए होगा, है ना, सी नहीं होगा इंद्रेश, ऑप्शन ए होगा। ओ सी में तो क्या हो रहा है, ओ बिल्कुल बीच में आ गया ना, हमको कहाँ चाहिए इस बार, ओ जो है बिल्कुल कॉर्नर पर चाहिए। ओ कहाँ चाहिए इसको इस बार हमको, इस बार ओ जो है वो हमको कॉर्नर पर चाहिए, ठीक है। इस बार जो ओ है वो हमको कहाँ चाहिए, तो इस बार जो ओ है वो हमको कॉर्नर पर चाहिए, ना कि बीच में चाहिए। देखो बनाओ इस क्वेश्चन का आंसर करो, ये क्या कह रहा है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी क्या हो रहा है, यहाँ पर ओ जो है वो पहली पोजीशन पर है, यहाँ पर ओ देखो कितने पर है, दूसरी पोजीशन पर है, है या नहीं है भाई, सही बात है। यहाँ देखो ओ कितनी पोजीशन पर है सर, तीसरी पोजीशन पर है। यहाँ ओ देखो कितनी पोजीशन पर है सर, चौथी पोजीशन पर है, राइट साइड से काउंट करते हुए ना। यहाँ देखो पांचवी पोजीशन पर है। अब इस बार ओ जो है वो सबसे इधर आ जाएगा और जो एक्स थे वो आपके इधर आ जाएँगे। तो यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा, यहाँ ओ आ ही नहीं रहा है, यहाँ पर दो ओ आ रहे हैं, है ना। और तो फिर यहाँ पर क्या होगा, again answer is option A. यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी अगेन जो आपका आंसर है वो ऑप्शन ए हो जाएगा। यहाँ पर भी क्या होगा, अगेन जो आपका आंसर है वो ऑप्शन ए हो जाएगा, है ना। अगला देखो नेक्स्ट है, बनाओ।
सर ये क्वेश्चन अभी आप कर चुके हो, उसी पर आधारित है कि लास्ट के दो वर्ड से एक नया वर्ड बन रहा है, लास्ट के दो लेटर से एक नया वर्ड बन रहा है, लास्ट के दो लेटर से एक नया वर्ड बन रहा है, लास्ट के दो लेटर से एक नया वर्ड बन रहा है, तो इससे क्या हो जाएगा? इससे हो जाएगा आइसोमर। इससे क्या हो जाएगा? Isomer, option D. इससे क्या हो जाएगा? आइसोमर, अर्थात ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। सही है। अब बात आती है, कुछ हम चीजें सीखते हैं कि जब जिसको हम कहते हैं alpha numeric series. Sir alpha numeric series क्या होती है? अल्फा न्यूमेरिक सीरीज होती है जब अल्फाबेट्स और नंबर दोनों हमें साथ में दिखे, तभी तो हम उसे अल्फा न्यूमेरिक कह रहे हैं, है ना। अल्फा न्यूमेरिक क्यों कह रहे हैं? अल्फा और नंबर्स, मतलब अल्फाबेट और नंबर्स जब दोनों चीजें साथ में दिखाई देने लगे तो वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है अल्फा न्यूमेरिक सीरीज। 78 फिर से एक बार बता देता हूँ, 78 फिर से एक बार बता दीजिए। 78 में क्या था? 78 में ये था कि इधर से x पहली पोजीशन पर है, इधर से x दूसरी पोजीशन पर है, इधर से x तीसरी पोजीशन पर है, इधर से x चौथी पोजीशन पर है और इधर से x पांचवी पोजीशन पर है। तो अब इधर से O जो है वो किस पर आ जाएगा? छठी पोजीशन पर, मतलब इधर जो है वो आपके x जो है वो कितने हो जाएँगे? पाँच हो जाएँगे। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर पाँच x जो आ रहे हैं वो यहाँ आ रहे हैं, ठीक है, और O जो है वो छठे नंबर पर आ रहा है, वो यहाँ आ रहा है, इसीलिए O होगा आंसर। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर आप देखो क्या होता है, अल्फाबेट्स भी आपको दिए हैं, नंबर्स भी आपको दिए हैं, ऑल्दो सिंबल्स भी आपको यहाँ पर दिए गए हैं, ऑल्दो सिंबल्स भी आपको यहाँ पर दिए गए हैं। ठीक है, तो अल्फाबेट्स और सिंबल्स जब बहुत सारी चीजें मिक्स करके दे दे उसको हम कहते हैं अल्फा न्यूमेरिक सीरीज कहते हैं। ठीक है, जब यहाँ पर बहुत सारी चीजें कर दे, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखोगे जैसे यहाँ पर आपको एक सीरीज दी है, एक आपको सीक्वेंस दिया है। ठीक है, एक आपको सीरीज दी है, एक आपको क्या दिया है, सीक्वेंस दिया है। और इस सीक्वेंस को अगर आप ध्यान से देखो, इस सीक्वेंस को आप ध्यान से देखो तो ये सारी चीजें आपको दी गई हैं। ठीक है, अब ये सारी चीजें जब आपको दी गई हैं तो इससे क्वेश्चन कैसा आता है, क्वेश्चन इससे ऐसा आता है। ठीक है, ठीक है, अरविंद कुमार पातवा जी एक्चुअल में क्या है, जो आप बिना पढ़े कर सकते हो, है ना, तो उसमें आप हंड्रेड परसेंट नहीं कर सकते। अभी तक आपने जो करे होंगे क्वेश्चन या जो पढ़ा होगा वो इस तरीके से पढ़ा ही नहीं होगा जो आजकल एग्जाम में आता है, है ना, क्योंकि अब जमाना बदल गया है, अब एग्जाम पैटर्न को बदल दिया गया है। अब एग्जाम उस हिसाब से नहीं आता जो आज से पाँच साल पहले, आज से चार साल पहले आता था, ठीक है। सीक्वेंस ये दिया गया है ना बेटा, यही तो है सीक्वेंस, सीरीज का जो सीक्वेंस दिया गया है, ठीक है। तो आज ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आज वैसे क्वेश्चन नहीं आते A comma B comma C comma D, अगला बताओ क्या होगा। इसीलिए आपको ऐसा लग रहा है कि सर ये तो बहुत टफ है, ठीक है। टफ नहीं है, ये वो है जो आज के टाइम में आती है एग्जाम में, ठीक है। आपने जो पढ़ के रखी हुई है वो तीन साल पुरानी वाली पढ़ के रखी हुई है। अब जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करूं? इसमें बोलता है कि उपरोक्त श्रृंखला में कितने व्यंजन के तुरंत पहले और उसके बाद में प्रतीक है। कह रहा है कि how many consonants in the above series. Question में क्या कह रहा है, कह रहा है कि how many consonants in the above series, मतलब इस सीरीज में जो आपको कॉन्सोनेंट दिए गए हैं, कह रहा है कि how many consonants in the above series are immediately preceded and followed by symbols, मतलब कितने कॉन्सोनेंट्स के पहले भी सिंबल आएगा और कितने कॉन्सोनेंट्स के बाद में भी जो है वो आपका सिंबल आएगा, ये आपको बताना है। बताओ भैया, कितने कॉन्सोनेंट के पहले भी सिंबल है और कितने कॉन्सोनेंट के बाद में भी सिंबल है। प्रीसीडेड का मतलब होता है पहले, प्रीसीडेड का मतलब क्या होता है, पहले। इसीलिए क्वेश्चन देखो मैं हिंदी में भी लाता हूं और इंग्लिश में भी लाता हूं। प्रीसीडेड का मतलब होता है पहले और फॉलोड का मतलब होता है बाद में, और फॉलोड का मतलब क्या होता है, फॉलोड का मतलब होता है बाद में, फॉलोड का मतलब होता है बाद में। इंग्लिश समझना है तो हिंदी में समझो, हिंदी में भी दिया गया है, उसके पहले और बाद में, ठीक है। हिंदी में भी तो दिया गया है, अगर इंग्लिश में प्रेसिडेड और फॉलोड समझ नहीं आता है कोई बात नहीं सर, हिंदी में भी दिया गया है। कोई भी क्वेश्चन ऐसा होता ही नहीं है मेरा कि मैं सिर्फ इंग्लिश में ले आऊं, है ना। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में क्वेश्चन हमेशा आपको देखने को मिलेगा। अब जैसे यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन को कैसे इजी करते हैं सर, इजी करने का तरीका है कि हमसे कॉन्सोनेंट की बात की गई है तो मैं जितने भी कॉन्सोनेंट है ना उन पर मार्क कर दे रहा हूं। जितने भी कॉन्सोनेंट मुझे यहाँ दिखाई दे रहे हैं मैं उन पर क्या कर दे रहा हूं, मार्क कर दे रहा हूं कॉन्सोनेंट पर, वॉवल पर नहीं। वॉवल्स होते हैं आपके स्वर, स्वर मतलब ए ई आई ओ यू, है ना, ए ई आई ओ यू, ठीक है, वो क्या हो जाते हैं, वो आपके स्वर हो जाते हैं। तो स्वर पर मार्क नहीं कर रहा हूँ मैं, ठीक है, स्वर पर मार्क नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या कह रहा है कि कॉन्सोनेंट्स के बाद में भी आपका सिंबल आए और कॉन्सोनेंट के पहले भी आपका सिंबल आए। अब देखो ये कॉन्सोनेंट है, इसके पहले तो सिंबल है लेकिन इसके बाद में नहीं है, यानी कि इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। अब ये देखो इस ये कॉन्सोनेंट है, इसके पहले भी सिंबल है, इसके बाद में भी सिंबल है, यानी कि इसको कंसिडर करा जाएगा। ये देखो इसके पहले भी सिंबल है, इसके बाद में भी सिंबल है, यानी कि इसको कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। अब इस पर देखो इसके पहले तो है लेकिन इसके बाद में नहीं है, मतलब इसको नहीं करा जाएगा। इसके बाद में है लेकिन इसके पहले नहीं है, मतलब इसको भी नहीं किया जाएगा। ना तो इसके बाद में है ना ही इसके पहले है, तो इसको भी नहीं करेंगे। इसके बाद में है लेकिन पहले नहीं है तो इसको भी नहीं करेंगे। इसके पहले है पर बाद में नहीं है तो इसको भी नहीं करेंगे। यानी कि यहाँ पर जो हमारे आ रहे हैं वो दो ही गिन करके आ पा रहे हैं, है ना। यहाँ पर हमारे आ रहे हैं वो दो आ रहे हैं, कौन कौन से, एक तो हो गया हमारा एक्स जिसके पहले सिंबल ये है और बाद में ये है, दूसरा हो गया हमारा डब्ल्यू जिसके पहले सिंबल ये है और बाद में ये है, ठीक है। तो जिनका एक आ रहा है केवल वो ध्यान से देखो, एक्स और डब्ल्यू दोनों है, है ना, गुरिंदर, कुणाल, और जिनका राकेश भाई तुम्हारा तो कह रहे हो तुम ए आ रहा है, मतलब कोई आप गिन ही नहीं रहे हो, फिर तो क्या कह रहे हैं। सर नंबर के आगे पीछे नहीं देखना है, कोई बात नहीं, नहीं समझ में आया मैं एक बार फिर समझाता हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है और पेपर में आएँगे, ठीक है। जमाना बदल गया है, ठीक है, आजकल ग्रुप डी में तक ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो तुम लोगों की तो परीक्षा उससे बड़ी है, है ना, ग्रुप डी से तो ऊपर ही मान के चलोगे अपने आप को। अरे गुरुजी हम तो ग्रुप डी से भी नीचे लेके चल रहे हैं खुद को। जैसे अरुण ने कहा इससे पहले मुझे रीजनिंग ऐसा लगता था सब आती है, अब मैं पढ़ रहा हूँ तो मेरा सिर घूम रहा है, क्योंकि अब तक तुमने पढ़ी नहीं है ना रीजनिंग, अब तक तुमने जो पढ़ा है वो रीजनिंग नहीं थी, ठीक है। देखो क्वेश्चन को समझो, पहले लैंग्वेज को पढ़ो, नहीं नंबर्स को सिंबल में कैसे ऐड कर सकते हैं अर्पित, फिर संख्याएँ क्या हो गई, अगर हम नंबर को सिंबल में ऐड कर देंगे तो फिर संख्याओं को क्या करोगे, नंबर्स को क्या कहोगे, नंबर को सिंबल कैसे कह सकते हो, नंबर जो है वो सिंबल थोड़ी ना है, नंबर जो है वो सिंबल थोड़ी ना है। तो यहाँ पर तीन चीजें दी गई हैं, एक आपको दिए गए हैं अक्षर, है ना, अल्फाबेट्स जिसको आप कहते हो उसको अक्षर कहते हैं, नंबर यानी कि संख्याएँ, वन टू थ्री फोर संख्याएँ होती है, और सिंबल यानी कि प्रतीक या चिन्ह जिनको कहते हैं, ठीक है, जो स्टार, डॉलर, हैश, है ना, फैक्टोरियल, ये सब क्या है, ये सिंबल है।
देखो, इसको करने से पहले तो मुझे ये बात समझो, ये बात समझ में आई कि कॉन्सोनेंट के आगे और पीछे दोनों तरफ़ सिंबल होना चाहिए। इसको करने से पहले आप ये बात समझो कि कॉन्सोनेंट के आगे और पीछे दोनों तरफ़ सिंबल होना चाहिए। सर, ये ग्रुप डी के एग्ज़ाम में भी आया है क्वेश्चन, बैंक में नहीं आता ये। कहाँ जी रहे हो, किस जमाने में जी रहे हो सर आप? शाम को पाँच बजे मैं प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ, एसएससी की क्लास में कराता हूँ, एसएससी वाला पर। वो प्रैक्टिस सेट ना मैं आरआरबी एएलपी का करा रहा हूँ, एएलपी के प्रीवियस करा रहा हूँ, उसको देख लेना एक बार। तुम्हारा जो दिमाग में भूत सवार है ना कि ये क्वेश्चन जो है उसमें आते हैं बैंकिंग वैंकिंग में, सारा उतर जाएगा, सारा नशा उतर जाएगा और अपनी पढ़ाई पर फोकस हो जाओगे। ठीक है, चलो। तो यहाँ पर पहले तो मुझे ये बताओ, ये वाली बात समझ में आ गई कि यहाँ पर कॉन्सोनेंट के बाद में सिंबल दिया गया है और कॉन्सोनेंट के पहले सिंबल दिया गया है, हाँ या ना? पहले तो ये वाली बात बताओ कि कॉन्सोनेंट के बाद में सिंबल निकालना है और कॉन्सोनेंट के पहले सिंबल देखना है, ये बात क्वेश्चन में पूछी गई है। ठीक है, अब ये बात जब पूछी गई है तो यहाँ पर देखो क्या करें, यहाँ पर देखो, यहाँ पर डब्ल्यू कॉन्सोनेंट है बेटा, ई कॉन्सोनेंट नहीं है। जिस जो बच्चा ई को कॉन्सोनेंट मान रहा है उसको यही नहीं पता कि वॉवल क्या होता है। पहले तो फिर आपको ये देखना पड़ेगा वॉवल्स क्या होते हैं। ठीक है, पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा वॉवल्स क्या होते हैं। तो ये ई वॉवल होता है, कॉन्सोनेंट बी है, डब्ल्यू है, you vowel है, एक्स कॉन्सोनेंट है, डब्ल्यू कॉन्सोनेंट है, डी कॉन्सोनेंट है, के कॉन्सोनेंट है, ई वॉवल है, आई वॉवल है, एन कॉन्सोनेंट है, डब्ल्यू कॉन्सोनेंट है, आर कॉन्सोनेंट है। ये सभी क्या है? कॉन्सोनेंट्स है, यानी कि ये सभी क्या है? व्यंजन है। ये सभी क्या है? ये सभी जो है ये व्यंजन है। हाँ बिल्कुल बेटा शशि राव, ये सिंबल ही होता है, इसको हम फैक्टोरियल कहते हैं। टेंथ क्लास में फैक्टोरियल निकालते थे ना, है ना, टेन फैक्टोरियल बताओ कितना होगा, तो हम ऐसे लिखते थे ना टेन फैक्टोरियल, तो ये सिंबल ही होता है, फैक्टोरियल होता है। टेंथ क्लास में एनसीआर करते थे, है ना, या परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में निकालते थे, ट्वेल्थ में भी निकालते थे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन तो बीटेक पॉलिटेक्निक में भी निकाला होगा आपने। ठीक है, अब यहाँ पर देखो कॉन्सोनेंट के बाद में भी सिंबल चाहिए, पहले भी चाहिए, इसके पहले है और इसके बाद में है, तो ना तो इस पे काम बना ना इस पे काम बना। यहाँ पर देखो इस कॉन्सोनेंट के पहले भी सिंबल है, इसके बाद में भी सिंबल है, मतलब एक्स के पहले भी सिंबल है और एक्स के बाद में भी सिंबल है। सेम चीज इसके पहले भी सिंबल है, इसके बाद में भी सिंबल है, मतलब डब्ल्यू के पहले भी सिंबल है और डब्ल्यू के बाद में भी सिंबल है। ठीक है, डी के पहले है पर बाद में नहीं है, के के बाद में है पर पहले नहीं है, और यहाँ तो डब्ल्यू के बाद में है पर पहले नहीं है, आर के पहले है पर बाद में नहीं है। तो केवल दो ही जगह ऐसा हो रहा है जहाँ पर ये चीज हमको मिल रही है। सो that हम आंसर में क्या कहेंगे, ऑप्शन सी कहेंगे। सो that हम आंसर में क्या कहेंगे, ऑप्शन सी कहेंगे।
सही है। वॉवल्स क्या होता है बेटा? अब देखो भाई मैं क्या बताऊं, वॉवल्स कुछ नहीं होते बेटा, एक वॉवल्स नाम का एक शब्द है जो कि बहुत बेकार शब्द है, ठीक है। वॉवल्स होते हैं आपके स्वर। वॉवल्स क्या होते हैं? वॉवल्स होते हैं आपके स्वर। स्वर मतलब होता है ए ई आई ओ यू, ठीक है। और एक होते हैं आपके कॉन्सोनेंट, एक होते हैं आपके कॉन्सोनेंट जिनको हम कहते हैं व्यंजन, जिनको हम कहते हैं व्यंजन। व्यंजन क्या होते हैं? इनके अलावा जितने भी हैं जैसे बी सी डी, है ना, ये सब क्या होते हैं? ये सब व्यंजन होते हैं, ठीक है बच्चे। वैसे ये सब बातें बताने की नहीं है क्योंकि ये सब चीजें आपने मतलब ये सब वो चीजें हैं जो आप क्लास एलकेजी यूकेजी में पढ़ते हो। अब जैसे यहाँ पर कह रहा है कौन सा तत्व बाएं छोर से आठवें तत्व के, अब कौन सा तत्व बाएं छोर से आठवां है? देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो कौन सा तत्व है बाएं छोर से आठवां? ये है। के दाईं ओर चौथा है। अब इसके दाईं ओर चौथे स्थान पर जाना है तो आठवें के दाईं ओर चौथा स्थान एक दो तीन चार, तो ये कौन सा हो गया? ये हो गया आपका एंड। ये कौन सा हो गया? ये हो गया आपका एंड। अब इस क्वेश्चन को और भी इजी करोगे, पता है कैसे? बारह में आठ, राइट में चार, यानी कि लेफ्ट से ट्वेल्थ, और लेफ्ट से ट्वेल्थ आप डायरेक्ट गिनोगे तो ये आएगा, ठीक है। लेकिन ये वाला जो प्रोसेस है ये मैं आपको सिखाऊंगा कब? जब मैं आपको पढ़ाऊंगा अल्फाबेट सीक्वेंस टेस्ट। जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ अल्फाबेट सीक्वेंस टेस्ट, आपके में एक टॉपिक होगा रैंकिंग एंड सीक्वेंस, ठीक है। तो रैंकिंग वाले टॉपिक में अल्फाबेट सीक्वेंस टेस्ट में आपको पढ़ाऊंगा, तब आपको यहां पर बताऊंगा कि इसको इस तरीके से कैसे किया जाता है, ठीक है। तब मैं आपको ये चीज सिखाऊंगा। फिलहाल हमारा आंसर क्या हो गया? एंड हो गया, दैट इज ऑप्शन बी हो गया। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट बताओ, अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट बताओ।
कह रहा है बाएँ से आठवें तत्व तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ तो बाएँ से आठवां तत्व यही है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, ठीक है तो बाएँ से आठवां तत्व यही है, ठीक है, पीछे भी तो लिखा ही था, यही था आठवां तो अभी भी आठवां यही होगा। और कह रहा है कि कह रहा है और बाएँ से पंद्रहवें तत्व अच्छा बाएँ से पंद्रहवां भी देखना है तो पंद्रहवां कौन हो जाएगा? नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। अब बाएँ से पंद्रहवां तत्व कौन सा हो गया? ये हो गया। आठवां कौन सा हो गया? ये हो गया। ठीक है, अब पूछ क्या रहा है कि तत्व के बीच स्वरों की सही संख्या मतलब इनके बीच में आपको ये बताना है कितने वॉवल्स आ रहे हैं। स्वर मतलब वॉवल्स, स्वर का मतलब क्या हो गया? वॉवल्स हो गया। यहाँ पर स्वर की बात कर रहा है, स्वर का मतलब क्या हो गया? वॉवल्स। और वॉवल्स कौन से होते हैं? वॉवल्स होते हैं ए ई आई ओ यू. क्या इसके बीच में कोई आ रहा है ए ई आई ओ यू? कोई भी दिखाई दे रहा है? आपको दो दिख रहे हैं दुर्गेश, कौन कौन से दिख रहे हैं बताना जरा। खुशबू को तीन दिख रहे हैं, खुशबू कौन कौन से तीन दिख रहे हैं? सौरभ को भी तीन दिख रहे हैं, अमिश को भी तीन दिख रहे हैं। सौरभ, अमिश बताओ, सारांश पटेल को भी दो दिख रहे हैं। सारांश बताओ कौन कौन से वॉवल्स आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं? वॉवल्स का मतलब होता है स्वर, कौन कौन से स्वर जो है आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं? सानू सिंह, जिस दिन मैं आपको कोडिंग डिकोडिंग पढ़ाऊँगा ना बेटा, उस दिन मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊँगा, फिर आप अपने आप कर लोगे, मुझे करवाने की नीड ही नहीं पड़ेगी। और अभी आपको कोई ऐसी दिक्कत आती है कि भैया नहीं सर मुझे ये चीज चाहिए, तो आप टेलीग्राम पर भेज सकते हो। रीजन है क्योंकि जो चीज मैं पढ़ा रहा हूं उससे अलग मैं कुछ बताने लगूंगा तो बाकी के जो क्लास में स्टूडेंट्स हैं उनको ये लगेगा कि सर हम यहाँ फिजूल में बैठे हैं, हम भी तो यहाँ पढ़ने के लिए आए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे समझ नहीं आ रहा आपको इनके बीच में स्वर कहाँ से दिख रहे हैं। एक होते हैं मतलब फिर तुम कहोगे सर आप हमको डांट रहे हो, बेटा ई और आई इसके बीच में आ रहा है, मतलब सींग विंग लग रहे हैं क्या तुम्हारे? बेटा ई और आई जो है वो इसके बीच में आ रहा है क्या? इसके बीच में आ रहा है ई और आई, कह रहा है ई और आई कहां आ रहा है इसके बीच में? इसके बीच में एक्स आ रहा है, डब्ल्यू आ रहा है, डी आ रहा है और के आ रहा है। इनमें से कोई भी स्वर नहीं है, इनमें से कोई भी स्वर नहीं है। है भैया क्वेश्चन को पढ़ तो लो, क्वेश्चन कह क्या रहा है? बाएँ से आठवें तत्व, बाएँ से आठवां तत्व ये है, है ना, और बाएँ से पंद्रहवें तत्व, बाएँ से पंद्रहवां तत्व ये के बीच, मतलब इसके बीच में कौन कौन से स्वर हैं?
क्यों दद्दा? बहुत तेज वाला क्रोध आ रहा था मुझे, बस मैं कंट्रोल कर गया। आज से 10-15 दिन बाद जब तुम मुलाकात करा करोगे तो बहुत डांट खाओगे, क्योंकि अभी तुम नए हो, है ना, अभी तुम सीख रहे हो चीजों को, तो मैं प्यार से समझाऊँगा। जब तुम सीख जाओगे और तब गलती करोगे तो तुम कुटोगे मेरे से। चलो अब ये क्वेश्चन देखो, सॉरी की बात नहीं है, कंसंट्रेशन बहुत अच्छा होना चाहिए, कंसंट्रेशन कम होता है तब गलतियाँ होती हैं। अब जैसे यहाँ लिखा है बी फैक्टोरियल डब्ल्यू, इसको फैक्टोरियल बोलते हैं, पता है तुमको ये बात? इसको क्या बोलते हैं? फैक्टोरियल, है ना। जैसे अगर आपसे मैं बोलूं नाइन फैक्टोरियल की वैल्यू बताओ कितनी होगी, इसका मतलब क्या होता था, नौ गुणा आठ गुणा सात गुणा छह गुणा पांच गुणा चार तीन दो एक। अरे सर इतना याद होता तो आज भाई साहब हम सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे होते, आईआईटी वाईआईटी ना निकाल लिया होता। सही बात है ना? चलो कोई बात नहीं है, यहाँ से भी तुम आईआईटी से ज़्यादा ही कमाओगे, आईआईटी वाले भी इतना ही कमाते हैं। चलो अब यहाँ देखो, यहाँ पर कह रहा है बी फैक्टोरियल डब्ल्यू। अगर मुझे बी से फैक्टोरियल तक जाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पर जाना पड़ेगा, ठीक है। और फैक्टोरियल से डब्ल्यू पर जाना है तो मतलब फैक्टोरियल से डब्ल्यू पर आना पड़ेगा। ये हो रहा है, प्रोसेस को ध्यान से समझना, ठीक है, सही है, प्रोसेस को ध्यान से समझना। तो शिवाय जहाँ बेटा आपको हाई लेवल का मिले बता देना मुझे, टेलीग्राम पर भेज देना बेटा हाई लेवल कैसा होता है। टेलीग्राम ग्रुप मैंने आपको ओपन कर दिया है ना, हाँ मुझे बताना बेटा हाई लेवल कैसा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ से यहाँ गए तो यहाँ से आपका यहाँ पहुँचा, फिर उसके बाद यहाँ से यहाँ गए तो मतलब यहाँ से आपका यहाँ पहुँचा। सही है सर, सही है। फिर उसके बाद देखो क्या कह रहा है, कह रहा है सेवन से डब्ल्यू। अब देखो सेवन तक पहुँचने के लिए इसने यू को मिस कर दिया, सेवन से कहां गया, डब्ल्यू गया, और डब्ल्यू से एक्स गया, सो डब्ल्यू से एक्स जाने के लिए वापस ऐसे आया।
फिर इसने डी पर पहुँचा, डी पर पहुँचा मतलब एक इसने फिर से मिस कर दिया। फिर ये डी पर पहुँचा और डी पर पहुँचा तो इसने फिर क्या कर दिया, फिर से एक मिस कर दिया, ठीक है। अब जैसे ही इसने ये वाला मिस करा तो ये डी से कहाँ जा रहा है देखो, तो ये डी से जा रहा है थ्री पर, तो डी से कहाँ जा रहा है सर, डी से जा रहा है थ्री पर, और थ्री से कहाँ जा रहा है सर, परसेंटेज पर, तो सी थ्री से कहाँ जाएगा भाई, परसेंटेज पर। अब अगला पूछा है क्या आएगा, आप बताओ क्या आएगा, क्या आएगा भाई। देखो सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले आप एट को छोड़ोगे, क्योंकि यही तो हो रहा है कि जब इनके बीच में जो भी प्रक्रिया लग रही है उसके बाद एक लेटर छोड़ रहा है, उसके बाद एक लेटर छोड़ रहा है, तो एट छोड़ोगे हाँ या ना, ठीक है, एक लेटर छोड़ोगे या नहीं छोड़ोगे, एक लेटर आप छोड़ोगे यस और नो, क्यों भैया, एक लेटर आप छोड़ोगे, एक लेटर आपने छोड़ दिया, कौन सा छोड़ दिया, एट छोड़ दिया, ठीक है। हाँ लेकिन सीक्वेंस में कौन सा है यश, सीक्वेंस की बात हो रही है ना, सही है। तो अब यहाँ देखो, यहाँ पर क्या आया, यहाँ पर जो है वो ई, ई हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया। ई से हम शुरुआत करेंगे अपने क्वेश्चन की। हमारा आंसर कहाँ से शुरू होगा, हमारा आंसर शुरू होगा ई से। अब ई से मैं कितना आगे जाऊँ ये देखने के लिए मैं यहाँ पर जाऊँगा। बी से मैं कितने लेटर छोड़ रहा था, एक दो तीन लेटर छोड़ रहा था। सेवन से कितने छोड़ रहा था, एक दो तीन छोड़ रहा था। डी से कितने छोड़ रहा था, एक दो तीन छोड़ रहा था। तो ई से भी कितने छोड़ूँगा, एक दो तीन छोड़ूँगा। तो ई से कहाँ जाऊँगा, ई से थ्री पर जाऊँगा। ई से कहाँ जाऊँगा, ई से थ्री पर जाऊँगा। ई से कहाँ जाऊँगा, ई से थ्री पर जाऊँगा। अब थ्री से किस पर जाना है, थ्री से जाने के लिए मुझे यह देखना पड़ेगा, जब मैं यहाँ पहुँच रहा था तो एक लेटर छोड़कर यहाँ पहुँच रहा था, एक लेटर छोड़ के यहाँ पहुँच रहा था, है ना, एक लेटर छोड़ के यहाँ पहुँच रहा था, तो यहाँ पर भी एक लेटर छोड़ के यहाँ पहुंचूँगा, तो यहाँ पर कौन हो जाएगा, आई हो जाएगा। तो ई थ्री आई आपका आंसर बन जाएगा, यानी कि सर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब इससे आसान तरीके से भाई कोई नहीं समझा सकता, इस बात को तो मैं श्योरली कह सकता हूँ, ठीक है, है ना, मैं तो नहीं समझा सकता, अगर कोई और समझा भी पाए तो भाई मेरे से हाथ जुड़वा लेना, ठीक है। तो इसका आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर डी आपका जो है वो बन जाएगा, ठीक है। एक और देखो, इससे ही क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है, बनाओ। शिवाय आज मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर रहे हो बेटा आप, है ना, ठीक है, नहीं तो आज मैं आपको कॉल करूँगा।
आकाशु मेरे भाई बढ़िया था मैं परसों तक, बट जब से ये बैच मैंने पढ़ाना शुरू किया है, मुझे लगता है इस बैच में कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा होशियार हैं। उनका क्या करूँ मैं ये सोचता हूँ। जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन बात करूँगा उनसे। चलो पढ़ो अभी। शुभांगी लास्ट में मैं आपको एक क्यूआर कोड है वो दिखा दूँगा, ठीक है बेटा? ओम नमः शिवाय। करो जी। अरे ये कौन आ गए बीटेक वाले? शिवाय यार हाँ या ना कुछ तो बता दे दोस्त मेरे भाई। अब मैं तीन बार नाम ले चुका हूँ, बता ही नहीं रहा। कह रहा है how many numbers are there in the above series which are followed by numbers and preceded by vowels. कह रहा है उपरोक्त श्रृंखला में ऐसी कितनी संख्याएँ हैं। कह रहा है ऐसे कितने नंबर्स हैं, अर्थात कितनी संख्याएँ हैं, है ना, जिनके तुरंत बाद में संख्या है, है ना, which are followed by numbers, यानी कि इसके बाद में क्या आना चाहिए, संख्या आनी चाहिए, ठीक है, और immediately preceded by a vowel, और इससे पहले क्या आना चाहिए, इससे पहले जो है वो स्वर आना चाहिए, यानी कि वॉवल आना चाहिए। इससे पहले क्या आना चाहिए, स्वर आना चाहिए, यानी कि वॉवल आना चाहिए। बताओ भैया ऐसा कितनी बार हो रहा है, ऐसा कितनी बार हो रहा है। अब इसको देखो करोगे कैसे, पता है इसमें आप ये देखो एक साथ दो संख्याएँ कहाँ पर आ रही हैं, आपका आंसर अपने आप बन जाएगा। जो आप दे रहे हो ना तीन चार पांच, सोनू सूरज सुनील, अलग अलग रमेश, ध्यान रखना सिलेक्शन सही आंसर देने पे होगा, गलत आंसर देने पर कदापि नहीं होगा। मुझे क्या चाहिए, सबसे पहले मैं ढूंढ दूँ वॉवल कितने हैं, तो यहाँ पर एक वॉवल ये रहा, दूसरा ये रहा, तीसरा वॉवल ये रहा, चौथा ये रहा, बस चार ही वॉवल है, इसके अलावा तो कोई वॉवल है ही नहीं, चार के अलावा तो कोई वॉवल नहीं है, ठीक है, चार तो वॉवल ही है। अब देखो वॉवल के बाद मुझे दो संख्याएँ चाहिए, मतलब जैसे ई के बाद दो बार वन चाहिए तब मेरा काम चलेगा, ठीक है। इस वॉवल के बाद कोई संख्या नहीं है, खत्म। इस वॉवल के बाद एक ही संख्या है, खत्म, ठीक है। फिर यहां आया, इस वॉवल के बाद एक ही संख्या है, खत्म। इस वॉवल के बाद कोई संख्या नहीं है, खत्म, कोई भी नहीं है। आंसर होगा नन, आंसर होगा नन। विष्णु बताओ एक कौन सी आ रही है, अब देखो बात दिक्कत क्या है, बात दिक्कत ये है, अब आप इसे जो है ना, अगर आप इसे ये पढ़ रहे हो ई फोर वन तो आपकी गलती है। ये होता है I one होता है ये, ठीक है। जब भी आपको लेटर्स दिखाई देते हैं तो ये होता है आपका आई, ये क्या है, ई फोर आई है ना, आई है ये क्या है, आई, I for intelligent, जो तुम बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हो मुझे, ठीक है। तो ई के बाद केवल एक संख्या आ रही है, जबकि वो नंबर के बाद नंबर भी तो चाहिए, तो इसके बाद कोई नंबर नहीं है तो ये नहीं होगा। और आई के बाद तो वैसे ही कोई नहीं है तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। आई के बाद तो वैसे ही कोई नहीं है तो ये भी नहीं होगा। समझ गए? ओ माय गॉड, धन्य है भाग हमारे कि आपको समझ आया। हे प्रभु, हे जगन्नाथ, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ ध्यान से देखना, ऊपर की जो सीरीज है ना ये बदल चुकी है, ऊपर की जो सीरीज है ना वो बदल चुकी है। साधना कुमारी जी, कोई भी ऐसा क्वेश्चन होता है? शिवाय ने रॉन्ग आंसर दिया है और बोल ज्यादा था, मुझे पता है जो ज्यादा बोलते हैं वो, वो कहते हैं ना जो बादल गरजते हैं वो बरसते नहीं है। सर दो नंबर क्यों लिया है? सर मैंने नहीं लिया सर, मैं अपने घर से नहीं लूँगा कुछ भी, जो यहाँ पर कंडीशन दी होगी वो करूँगा। यहाँ पर कंडीशन दी गई थी कि नंबर के बाद नंबर आएगा, नंबर से पहले वोवल आएगा, इसलिए दो नंबर लिया है, मैंने कुछ नहीं लिया सर। हाँ बिल्कुल, इन सभी क्वेश्चन को अभी समझ लो, बाद में नोट्स बना लेना इनके। ऐसा कहा था क्वेश्चन में लिखा हुआ था यार सर, ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ था सर, है ना। श्रृंखला में ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जिनके तुरंत बाद में, संख्याओं के तुरंत बाद में संख्या होनी चाहिए और तुरंत पहले स्वर होना चाहिए। यार मैं अपने मन से थोड़ी ना लिख दूँगा कुछ भी भाई। <laughs> क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लो दद्दा, कंसंट्रेशन नहीं है तुम लोगों का, कंसंट्रेशन बहुत कम है तुम लोगों का, ऐसे तो दिक्कत हो जाएगी बच्चे। अभी तो ये बहुत बहुत ही मतलब नॉर्मल चीजें चल रही हैं। कल जब मैं आपको ब्लड रिलेशन पढ़ा रहा हूँगा, रक्त संबंध पढ़ा रहा हूँगा, तो संबंधों में तो आपको फिर पता ही नहीं चलेगा कि कौन चाचा थे, कौन मामा थे, कौन ताऊ थे, कौन ताई थी, है ना। सब सिर के ऊपर से निकल जाएँगे संबंध, संबंध तो फिर और दिक्कत दे जाएँगे। संबंध रिलेशंस पता है तुम्हें? ये पता है ग्रैंडफादर किसको कहते हैं?
हमें क्या पता सर। कह रहा है उपयुक्त व्यवस्था में, देखो पढ़ो ध्यान से, कह रहा है कि उपयुक्त व्यवस्था में कितने ऐसे प्रतीक हैं, प्रतीक मतलब हो गया चिन्ह यानी कि सिंबल। कह रहा है कितने ऐसे प्रतीक हैं अर्थात सिंबल हैं, ठीक है, जिनमें से प्रत्येक के तुरंत बाद एक संख्या है। तुरंत बाद में क्या आनी चाहिए? संख्या, यानी कि नंबर आना चाहिए। तुरंत बाद में क्या आनी चाहिए? संख्या, यानी कि नंबर आना चाहिए। और तुरंत पहले एक व्यंजन है, तुरंत पहले दिया गया एक व्यंजन, यानी कि इसके पहले क्या आना चाहिए? कॉन्सोनेंट आना चाहिए। इसके पहले क्या आना चाहिए? कॉन्सोनेंट आना चाहिए। क्वेश्चन तो बाद में करेंगे, पहले ये बताओ ये बात समझ में आई क्यों भाई अभिषेक? पहले ये बात समझ में आई? अगर ग्रैंडफादर का अर्थ आप सभी दादा बता रहे हैं तो आप सभी सर बिल्कुल गलत है, क्योंकि दादा होते हैं पैटर्नल ग्रैंडफादर, ठीक है। अगर मैंने ग्रैंडफादर बोला है तो इसका अर्थ होगा दादा या नाना, ठीक है। तो ये बात समझ में आई। सबसे पहले ये बात समझना जरूरी था, अब ये बात समझ में आ गई। अब आ जाओ क्वेश्चन पे। यहाँ पर सिंबल दिया गया है, इस सिंबल के बाद क्या नंबर दिख रहा है तुम्हें? नहीं, ये तो आई है, नहीं दिख रहा, हटा दो। ये सिंबल दिया गया है, इस सिंबल के बाद तुम्हें नंबर दिख रहा है क्या? नंबर दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, हटा दो, ठीक है। ये सिंबल दिख रहा है तुम्हें, इस सिंबल के बाद नंबर दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है। इससे पहले कॉन्सोनेंट दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, यानी कि ये बन गया। तो क्या हो गया? जे हैश फाइव, एक तो ये बन गया। क्या हो गया? जे हैश फाइव, यानी कि एक तो ये बन गया, ये तो बन गया, एक तो बना, ठीक है। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, यहाँ पर सिंबल दिख रहा है, सिंबल के बाद आपको कोई नंबर दिख रहा है? क्योंकि यही तो कह रहा है कि सिंबल के बाद तुरंत बाद में एक संख्या आनी चाहिए, प्रतीक के तुरंत बाद में एक संख्या आनी चाहिए। संख्या आ रही है? नहीं आ रही, यानी कि ये भी गया। तो कितना बना? केवल एक बना, जे हैश फाइव, तो केवल एक आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखो, एक और देखो, नेक्स्ट बनाओ, अगला देखो, एक और नेक्स्ट देखो बनाओ, क्या कह रहा है। कह रहा है यदि हम इस श्रृंखला से सभी स्वरों को हटा देते हैं, क्या कह रहा है? सभी स्वरों को हटा देते हैं। स्वर कौन कौन से हैं? ये है, ये है, ये है, और आपका ये है, और आपका ये है। कह रहा है इन सभी स्वरों को हटा दीजिए, ठीक है, इन सभी स्वरों को हटा दीजिए। कह रहा है यदि इस श्रृंखला में से सभी स्वरों को हम हटा देते हैं, हटा दिया हमने सभी स्वरों को, ठीक है। कह रहा है यदि हम सभी स्वरों को हटा देते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा तत्व दाहिने छोर से सातवें स्थान पर होगा? अब दाहिना छोर कौन सा होता है? ये होता है। सबसे पहले दिन इंट्रोडक्शन वाली क्लास में लिखवाया था, इस छोर को दाहिना छोर कहते हैं। तो यहाँ से एक दो, सॉरी ई को तो आप हटा चुके हो ना, तो एक दो तीन चार पाँच छ सात। आप एट द रेट मत हटा देना, क्योंकि वो सिर्फ स्वरों को हटाने की बात कर रहा है, वो सिर्फ स्वरों को हटाने की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? स्वरों को हटाने की, यानी कि वॉवल्स हटाने की बात कर रहा है। तो एट द रेट मत हटा देना। तो आपका आंसर क्या हो गया? डी हो गया। आपका आंसर क्या हो गया? डी हो गया। और डी जो है वो ऑप्शन सी में है, तो डी तो आंसर है जो कि ऑप्शन सी को प्रतिस्थापित कर रहा है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आएँगे तो डायरेक्ट स्क्रीन से सॉल्व करना। अभी तो तुम स्क्रीन पे ही सॉल्व कर रहे हो, अभी तुम्हारे लिए मोबाइल जो है वो स्क्रीन ही तो है, लैपटॉप जो है वो स्क्रीन ही तो है, तो स्क्रीन पे ही तो सॉल्व कर रहे हो। स्क्रीन पे सॉल्व करना है या डायरेक्ट, इनके लिए थोड़ी ना आप इतनी मेहनत करोगे। बेटा अभी आप पहली बार पढ़ रहे हो, अभी आपने शुरुआत करी है, अभी आपकी बुनियाद है। एक बात बताओ, क्या एक दिन में पूरी बिल्डिंग खड़ी हो जाती है घर की? कभी मकान बनते हुए देखा है? मकान बनवाया है कभी? क्या एक दिन में मकान बन के खड़ा हो जाता है? नहीं ना, समय लगता है मकान बनने में। तो एक दिन में तुम कैसे सोचने लगते हो कि यार एक ही दिन में हम रीजनिंग के एक्सपर्ट बन जाएँगे? समय लगेगा। जब आज से तुम दो महीने बाद बैच तुम्हारा फिनिश होगा, ठीक है, तब तुम ये बात कहो कि हाँ इसमें हमें ये समझ नहीं आया, तब आप मुझे बताना। दो महीने तक सारी चीजें आप समझते चलो, आराम से बनाते चलो, ठीक है, सही है। तो डी ऑप्शन हो गया। अगला देखो, नेक्स्ट है, बताओ। सर सिंबल काउंट क्यों नहीं हुआ? सिंबल तो काउंट किया है, क्यों नहीं किया मैंने आशीष? ध्यान से देखना यार, मैं बार बार कह रहा हूं आशीष, तुम्हें मैंने दूसरी बार टोका है, तुम्हारा कंसंट्रेशन बहुत कम है। सिंबल को काउंट किया तो है, फोर्थ नंबर सिंबल को ही दिया है मैंने, सिंबल काउंट नहीं किया, ऐसा कैसे नहीं किया? ठीक है, कह रहा है कि उपरोक्त व्यवस्था में कितने ऐसे स्वर हैं। क्वेश्चन को दोबारा पढ़ लीजिएगा, कहना क्या चाहता है। कह रहा है कि उपरोक्त व्यवस्था में कितने ऐसे स्वर हैं। स्वर चाहिए उसको, यानी कि उसको क्या चाहिए, वॉवल चाहिए। ये वाली चीज आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, वहाँ से देख करके। स्वर है जिनमें से तुरंत, प्रत्येक के तुरंत बाद एक व्यंजन है, यानी इसके बाद में एक कॉन्सोनेंट है, है ना, और तुरंत पहले एक प्रतीक है, यानी कि इसके पहले एक सिंबल है। ये वाली बात अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, है ना, ऐसे करके अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। फिर उसके बाद कॉपी में से लिखते हुए अब यहाँ पर आ जाइएगा। यहाँ देखिएगा, क्या यहाँ पर सिंबल के बाद आपका वॉवल दिया गया है, सिंबल के बाद वॉवल दिया गया है, लेकिन वॉवल के बाद कॉन्सोनेंट दिया गया है नहीं, ये भी क्या है, ये भी वॉवल है, तो ये नहीं बनेगा। फिर आगे बढ़े, फिर सिंबल के बाद वॉवल दिया गया है, नहीं दिया गया, खत्म। सिंबल के बाद वॉवल है, नहीं दिया गया, खत्म। फिर आगे बढ़ते रहे, बढ़ते रहे, बढ़ते रहे, बढ़ते रहे, सिंबल, सिंबल के बाद वॉवल दिया गया है, नहीं दिया गया, खत्म, कोई भी नहीं है, यानी कि आंसर हो गया नन। नहीं तुम लोग यहीं पिट के जाओगे आज मेरे से, क्यों भाई? जो ए को कॉन्सोनेंट बनाए बैठे होगे, बताओ भाई कहाँ से बना भाई तेरा, बता आंसर बता भाई। सी ऑप्शन किसका आया यो, अनूप मिश्रा। मिश्रा जी बताओ कहाँ से बने दो तुम्हारे, जल्दी बताओ। अब सिंबल के बाद वॉवल चाहिए, वॉवल के बाद कॉन्सोनेंट चाहिए। हाँ भैया, सिंबल के बाद वॉवल चाहिए, वॉवल के बाद कॉन्सोनेंट चाहिए। तुम्हारा एक कॉन्सोनेंट है। एलकेजी एक क्लास में एडमिशन करवा दूँगा, फिर से बता रहा हूँ मैं, अभी अप्रैल आने वाला है, अप्रैल में एडमिशन होते हैं सबके, करवाऊँगा वहीं ले जा करके प्राइमरी स्कूल में, सरकारी वाले में, ठीक है। एडमिशन की टेंशन नहीं है, बुआ प्रिंसिपल है, सबको एलकेजी पढ़वा दूँगा मैं, बता रहा हूँ। तुम्हें ये नहीं पता एबीसीडी क्या होती है, नलायको।
अब यहाँ पर फिर पढ़ो, वही सेम चीज़ लिखी होती है बार बार एक ही बात कई बार समझा चुका हूँ, पढ़ लो ध्यान से, नहीं मारूँगा मुक्का खींच के, दांत तोड़ दूँगा। सर, स्वर के बाद व्यंजन कहा था क्वेश्चन में? हाँ सर, स्वर के बाद व्यंजन ही लिखा है मैंने क्वेश्चन में। सदाशिव विश्वकर्मा, भाई इतना भारी भरकम नाम है तो स्वर के बाद कॉन्सोनेंट ही लिखा है मैंने। ए कॉन्सोनेंट नहीं होता है, ए वॉवल होता है, ए स्वर ही होता है सर, ए जो है स्वर ही होता है है ना। स्वर पाँच होते हैं विश्वकर्मा जी, ए आई ए ई आई ओ यू, ये पाँच स्वर होते हैं सर, ठीक है। इतना भारी भरकम नाम है और फिर भी उस नाम को जस्टिफाई नहीं कर रहे हो तुम अपना। चलो अब इस क्वेश्चन को देखो, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, जैसा अभी किया था वैसा ही करेगा, ठीक है। ध्यान से करोगे तभी आएगा समझ में, नहीं हवा निकल जाएगी। चलो देखो क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है कि उपरोक्त व्यवस्था में कितने ऐसे व्यंजन हैं, यानी कि व्यंजन अर्थात ऐसे कितने कॉन्सोनेंट हैं। कह रहा है कितने व्यंजन हैं अर्थात ऐसे कितने कॉन्सोनेंट हैं जिनमें से प्रत्येक के पहले एक व्यंजन है। कॉन्सोनेंट से पहले भी मुझे कॉन्सोनेंट ही चाहिए, कॉन्सोनेंट से पहले भी मुझे क्या चाहिए, कॉन्सोनेंट चाहिए, और बाद में भी व्यंजन है, और बाद में भी व्यंजन है, यानी कि कॉन्सोनेंट के बाद में भी कॉन्सोनेंट चाहिए, कॉन्सोनेंट के बाद में भी कॉन्सोनेंट चाहिए। तो यानी कि तीन कॉन्सोनेंट एक साथ ढूंढो। हाँ भाई बताओ आंसर। आकाश कह रहा डी, आदित्य कह रहा सी, नाम लिख लो इनके, आकाश आदित्य के, गुरिंदर का सी। हिमांशु इनको बाद में नोट कर लेना बेटा नोट्स बनाते हुए, है ना। अश्वनी कह रहा है ए, इनके सबके नाम लिख लो जिनके मैं बता रहा हूँ, जिनके आंसर गलत आएँगे ना तुम लोग बताओगे। अनूप कह रहा सी, सूरज कह रहा ए, सारांश कह रहा बी, और भी अगर ऑप्शन होते ना इसमें D E F G H भी ऑप्शन होते तो वो भी दे देते तुम लोग आंसर, है ना। बिल्कुल सर, यूपी कांस्टेबल में तो इसमें का परसों एक रखा हुआ क्वेश्चन मिलेगा, परसों का पेपर देख के देख लेना, रखा हुआ मिलेगा इसमें का एक क्वेश्चन, ठीक है। अब यहाँ देखो तुम लोग कितने एग्जाम देते हो, सारे एग्जाम दिया करो, मेरा कहना यही है। क्यों दिया करो सारे एग्जाम, कोई तो निकलेगा सर, ठीक है। एक एग्जाम पर फोकस रखो, लेकिन एग्जाम दो सारे, सब्जेक्ट पर फोकस करो। रीजनिंग एक बार ऐसी पढ़ लो कि सारी टेंशन खत्म। अब देखो यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा, यहाँ ऐसा नहीं हो रहा, यहाँ ऐसा नहीं हो रहा, यहाँ हो रहा है। देखो यहाँ पर हो रहा है कैसे, एक बना आर क्यू डी, दूसरा बना Q D H, Q D H, और तीसरा बना डी H L. तुमने इसे सिर्फ़ एक क्यों पढ़ा, मुझे बस ये बता दो। ठीक है, फिर ओ आपका वॉवल हो गया, हटा दीजिए। पी टी सही था, ई आपका वॉवल हो गया, हटा दीजिए, फिर तो ये भी नहीं आएगा। सो आपके कितने बने? तीन बने, है ना? कहाँ बने? तीन बने। आपके कितने बने? तीन बने सर। हाँ भाई, अनूप इसीलिए नहीं हो रहा ना दद्दा, क्योंकि तुम चीज़ों को ध्यान से नहीं देख रहे। तुम्हारा आंसर दो आ रहा था, क्यों आ रहा था दो? दुर्गेश का अभी भी बी आ रहा है, क्यों आ रहा है बेटा बी? दस बार, पचास बार बी लिखने से आंसर बी सही नहीं हो जाएगा। आंसर आएगा डी, जो कि सही होगा। तुम दस बार बी लिखो, पचास बार बी लिखो, गलत ही होगा। भाई यहाँ पर R Q D Q D H D H L. हाँ अब समझ में आ रहा है सर, आएगा ही भाई, डांट पड़ गई तो एक बार। चलो एक क्वेश्चन और देख लो जरा जल्दी से, एक क्वेश्चन और देख लो जरा जल्दी से। अगर इस तरीके का कभी धोखे में क्वेश्चन आ जाए तो कैसे करोगे? धोखे में आ जाए, हाँ, क्योंकि ये क्वेश्चन धोखे मैंने इसलिए बोला क्योंकि ये वाला क्वेश्चन आप कह सकते हो कि बैंक में आता है, ये वाला क्वेश्चन आप कह सकते हो बैंक में आता है। लेकिन अगर आपके में आ जाए, क्योंकि भैया बैंक का पेपर भी टीसीएस कराती है, आप लोगों के पेपर भी टीसीएस कराती है, तो बैंक से उठा करके तुम्हें दे दिया, मना तो करेगी नहीं, है ना? तो कैसे करोगे? देखो जरा, जो बेटा आप कह रहे हो ना, मैं समझ गया, आप कह रहे हो ये वाला क्वेश्चन कि अभी आपने सर ये नहीं कराया है ना, इसको मैं कराऊँगा, ऐसा नहीं है नहीं कराऊँगा बेटा। आप लोग जब आपका कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा उसके बाद ये बताना कि ये चीज नहीं हुई थी या ये चीज हुई है। ये मैं आपको कराऊँगा अल्फाबेट सीक्वेंस में। एक टॉपिक आपका मैंने डाल रखा है अल्फाबेट सीक्वेंस टेस्ट, ठीक है, उसमें मैं आपको कराऊँगा ये टॉपिक। अल्फाबेट सीक्वेंस टेस्ट में कराऊँगा मैं ये वाला टॉपिक। अभी तो तीसरा दिन है यार, तीसरे दिन में ही सब कुछ हो जाएगा। तुम तो सोच रहे हो एक ही दिन में सिलेबस करा दो सर, बारह घंटे के क्लास लेकर के। चलो भाई करो इसका आंसर जल्दी से। अब यहाँ देखो, यहाँ पर कह क्या रहा है, यहाँ पर आपको डिजिट्स दी गई हैं, यहाँ पर आपको कह क्या रहा है, यहाँ पर आपको डिजिट्स दी गई हैं, ठीक है, यहाँ पर आपको दिया क्या गया है, यहाँ पर जो है वो आपको डिजिट्स दी गई हैं, है ना। अब इन डिजिट्स में देखो चीजें क्या क्या लिखी गई हैं। कह रहा है दी गई प्रत्येक संख्या के सभी अंकों के को आरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो कौन सी संख्या सबसे बड़ी होगी।
आरोही क्रम का मतलब होता है असेंडिंग ऑर्डर। अब असेंडिंग ऑर्डर में इनको अरेंज करो तो यानी कि ये हो गया क्या? थ्री फोर फाइव, ओके, ये क्या हो गया? टू टू फोर, ये क्या हो गया? सिक्स सेवन एट, और ये क्या हो गया? टू थ्री एट। तो इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी दिख रही है? यही दिख रही है, तो यही आपका आंसर हो गया। ठीक है, अरेंज करने के बाद बताना है, अरेंज करने से पहले नहीं बताना, अरेंज करने के बाद बताना है कौन सी संख्या जो है वो आपकी बड़ी होगी। एक और देखो इसमें का क्वेश्चन, एक और देखो इसमें का क्वेश्चन, इसका आंसर जिसने भी दे दिया ना सही तो गजब बात हो जाएगी। इसका आंसर जिसने भी सही दिया ना तो कतई गजब बात हो जाएगी। बताओ। बी राकेश जी, सोनाली दो यानी कि Shubham D, Aman C, Lalit B, Anamika Akanksha Suraj D, Manoj सवाइन करके हैं सी। रे गधो, एक बात बताओ, किसी भी संख्या को जीरो से गुणा करने पर, क्योंकि क्वेश्चन यही तो कह रहा है, कह रहा है जब किसी संख्या के अंकों को एक दूसरे से गुणा किया जाता है तो किस संख्या का गुणनफल सबसे कम होगा। नौ गुणा शून्य गुणा दो, अब इसका गुणनफल शून्य होगा क्योंकि शून्य से गुणा हो गई, इससे छोटी तो कोई संख्या ही नहीं है, इससे छोटी तो कोई संख्या ही नहीं होगी मेरे भाई, ए भाई, है ना। तो जो बी दे रहे हैं उनको लग रहा है कि सर दो गुणा दो गुणा चार मतलब दो दूनी चार चौक सोलह, ये सबसे छोटा है, तो ये शून्य क्यों भूल गए, ये शून्य कहाँ भूल गए तुम? दुर्गेश यादव बी ऑप्शन सोलह।
नाम डुबो दोगे तुम लोग मेरा यार, है ना? इतने गलत आंसर दोगे तो। मतलब तुम्हें ज़ीरो और सोलह में सोलह छोटा लग रहा है, ज़ीरो बड़ा लग रहा है। आज भाई साहब रामानुजन जी की आत्मा जो है ना सपने में आएगी तुम्हारे रात में, कहेगी इस ज़ीरो के चक्कर में मैंने कितनी लड़ाइयाँ लड़ी, है ना, मैंने कितना अपने टीचरों को परेशान करा कि ज़ीरो बटा ज़ीरो वन होना चाहिए, और तुम इसका आंसर दे रहे हो। चलो जी कोई बात नहीं है, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ठीक, तो टेलीग्राम का जो पूछ रहे थे कौन सा ज्वाइन करना है, तो टेलीग्राम ये वाला ज्वाइन करना है बेटा। क्यूआर कोड आपका ये है, दूसरे मोबाइल से स्कैन करके इसको ज्वाइन कर सकते हो, पीडीएफ डाउनलोड करके भी स्कैन हो जाता है स्क्रीनशॉट लेकर के, या आप टेलीग्राम पर डायरेक्ट सर्च भी करोगे ना रीजनिंग बाय पुलकित सर, वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, रीजनिंग बाय पुलकित सर मिल जाएगा। और तो सीरीज की कहानी यहीं पर समाप्त होती है। सीरीज में बेसिकली आपने तीन चीज़ें सीखी, जिसको हम कहते हैं नंबर सीरीज, वो आपको मैंने बहुत अच्छे से सिखा दी, नंबर श्रृंखला जिसको आप कहते हो। फिर मैंने आपको सिखाया किस तरह से हमारी अल्फ़ाबेट सीरीज काम करती है, और then मैंने आपको बताया कि अल्फ़ा न्यूमेरिक सीरीज जो है वो कैसे कार्य करती है, अल्फ़ा न्यूमेरिक सीरीज जो है वो कैसे कार्य करती है। बाकी एक आपने सही बात बोली, एक बच्चा बोला कि सर आपने इसमें एक चीज़ नहीं बताई है जिसको आपने कहा रिपीटेड सीरीज। तो क्योंकि यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ये चीज़ें आपके पास नोट्स में रहेंगी तो आपको याद रहेगा कि सर वो कब कराएँगे। तो जो रिपीटेड सीरीज वाला क्वेश्चन होगा, यानी कि जिसमें A A space B B space C C, ये वाला जो क्वेश्चन होगा, ये मैं आपको कराऊँगा अल्फाबेट सीक्वेंस टेस्ट में, क्योंकि ये सीक्वेंस पर ज्यादा आधारित होती है। तो मैंने इसको डिवाइड किया हुआ है अल्फाबेट सीक्वेंस टेस्ट के अंदर। ठीक है, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ सो that आपको याद रहेगा कि ये टॉपिक आपका कब कराया जाएगा। ठीक है, जो लाइव नहीं पढ़ रहे होंगे उनको भी ये ताकि पता रहे। और दूसरी चीज, कल आपको मैं पढ़ाऊंगा ब्लड रिलेशन, यानी कि रक्त संबंध। ठीक है, हाँ मोहम्मद मोहताब आलम जी, वही रिपीटेड सीरीज को ही कहते हैं, फिल इन the blanks वाला जो क्वेश्चन होता है। ठीक है, उसी को मैंने कहा है अल्फाबेट सीक्वेंस टेस्ट में कराऊंगा आलम जी। ठीक है, कल आपका होगा ब्लड रिलेशन, तो संबंधों को पढ़ के आना। संबंधों को पढ़ने का मतलब है कुछ चीजें खुद से भी करनी चाहिए हमें, है ना। जैसे मैंने अभी आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा था कि ग्रैंडफादर कौन होते हैं, तो आपने कहा दादा, जबकि गलत आंसर था। ग्रैंडफादर का मतलब होता है दादा या नाना। अगर ग्रैंडफादर के आगे मैं पैटर्नल लगा दूं तो वो दादा, मैं मैटरनल लगा दूं तो वो नाना। तो ठीक है, फिर कल हम पढ़ेंगे खून के रिश्ते। तो खून के रिश्ते जो हैं वो आपको बहुत अच्छे से समझाए जाएंगे, है ना। तो भैया खून वून मत ले आना, <laughs> खून के रिश्ते पढ़ने हैं बस, ठीक है, खूनी रिश्ते। चलिए तो कल मिलेंगे दोबारा से सुबह साढ़े नौ बजे। अगर आप में से कोई भी शाम को पाँच बजे फ्री रहता है तो एसएससी वाला जो चैनल है आपका, एसएससी वाला यूट्यूब चैनल, उस पर रेलवे के लिए जो एएलपी के प्रैक्टिस सेट मैं करा रहा हूँ, उसमें एएलपी, एनटीपीसी, ग्रुप डी सभी करा रहा हूँ। तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स हो, है ना, वो उस वाली क्लास को भी ज्वाइन करना चाहे तो वो कर सकते हैं, वो बिल्कुल फ्री होती है, यूट्यूब पर चलती है, ठीक है। चलिए तो आज का सेशन इतना ही, कल मिलेंगे ब्लड रिलेशन के टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Take care guys and have a good day. जय हिंद, जय भारत।